और दोस्तों कैसे हो यार सारे, मैं आप सभी को welcome करता हूं आप सभी के favourite YouTube channel JR tutorials में। दोस्तों मेरा नाम है गौरव मुंद्रा और मैं आप सभी को पढ़ाता हूं एसपी, ओसीएम एंड इकोनॉमिक्स। ठीक है भाई, तो कैसे चल रहा है आप सभी का हाल, मतलब बेहाल हो रखा है या फिर स्कूल या कॉलेज लाइफ को एंजॉय कर रहे हो? देखो यार दोस्तों, हर दिन यार मतलब आपके हिसाब से तो नहीं चल सकता, समटाइम्स आपको बहुत सारे असाइनमेंट्स करने होंगे और उसके बाद भी आपको बहुत सारे घर के काम भी करने होंगे। कोई बात नहीं यार, यही तो आपकी लाइफ है, यही हमारी लाइफ है जी। ये हमारे पता है क्या दोस्तों, ये हमारे ऑब्स्टेकल्स है, हमें इन सभी को क्लियर करना है और एक बहुत बड़ा व्यक्ति बनना है। ठीक है, हार नहीं माननी है किसी को भी। हर बच्चा जो है यहाँ पे एकदम आग लगाएगा फॉर श्योर, और आप लगाओगे ही, आपको किसी चीज की जरूरत नहीं है, आप अकेले ही काबिल हो। बस देखो यार, अपने आप को कभी भी दोस्तों सेल्फ डाउट मत करो। ठीक है, सीधी सी बात है। देखो यार, अपने आप को मतलब ऐसा मान के रखो भाई मैं तो आग लगा दूंगा, भले ही आप वो नहीं कर पाओ, लेकिन ऐसा सोचने में कुछ जाएगा क्या? नहीं ना। आप अपने आप को एकदम बेस्ट मानोगे तभी तो दुनिया वाले आपको अपना एकदम बेस्ट मानेंगे। अगर आप अपने आप को बेस्ट सोचो, कुछ समझोगे ही नहीं, तब लोग भी तो आपको उतनी रिस्पेक्ट देंगे नहीं ना। तो खैर बच्चा कह रहा है सर मैं तो इकोनॉमिक्स पढ़ने आया था, आप तो आपने ज्ञान देना स्टार्ट कर दिया। अरे ठीक है, आज का जो ज्ञान है यहाँ पे समाप्त करते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो इकोनॉमिक्स है ये इसका लास्ट लेक्चर पे हम पहुंच चुके हैं, लेसन नंबर टेन की, जो कि आपका लास्ट लेसन है ऑब्वियसली, एंड उसका भी आज अपन लास्ट लेक्चर करने वाले। तो यार मुझे आपको अब आपकी एक ड्यूटी बनती है दोस्तों, ड्यूटी बताओ सर क्या हम करेंगे आपके लिए। दोस्तों ये लास्ट लेक्चर है, ठीक है, तो एक प्यार अपने प्यारे से टीचर के लिए या अपने प्यारे से भैया के लिए या अपने प्यारे से फ्रेंड के लिए कमेंट सेक्शन में आपको मेरे साथ ये इकोनॉमिक्स वाली जर्नी कैसे लगी। सारे कॉमर्स के बच्चे और सारे आर्ट्स के बच्चे जो मेरे से इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं, बच्चों ये आपकी ड्यूटी है, ठीक है। अगर कोई बच्चा जिसने मेरे से कभी पहले पढ़ा हो, लेसन नंबर वन पढ़ा हो, टेंथ नहीं पढ़ रहा, नाइन्थ नहीं पढ़ रहा, कोई बात नहीं, लेकिन ये लास्ट लेक्चर पे आके आपको अपना कमेंट देना है, अपना फीडबैक देना है, सो that मैं अपने आप पे भी थोड़ा सा इंप्रूवमेंट करूं। और जब भी आप फिर कभी मेरे से पढ़ाई करो तो मतलब हम दोनों साथ में मिलकर आग लगा दें, ठीक है। चाहते हो कि नहीं ऐसा करना है हमें, करना है कि नहीं दोस्तों? क्या आपका और मेरा साथ सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमिक्स एसपी ओसीएम तक ही है या हमें उससे आगे भी बढ़ना है? बढ़ना है ना आगे, बस मैं वही कहना चाहता हूँ, ठीक है। बाकी ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, यहाँ पे प्यार दे देना बहुत सारा ये लेक्चर के बाद, मतलब अच्छा लगेगा देख के ऑब्वियसली, नहीं भी दोगे तो कोई बात नहीं यार, बस मुझे याद कर लेना अपने मन में, हाँ सर आपकी बहुत तारीफ करेंगे, हम आपके लिए प्रे करते हैं कि आप बहुत अच्छा काम करो जब भी और बहुत अच्छे से पढ़ाओ, सो that हमारा फायदा हो, है ना। तो ये आपको प्रे करनी है बस, ठीक है। चलो यार आज का लेक्चर जो है यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। आज हम क्या सीखने वाले हैं, आज का जो टॉपिक है पूरी तरह से ड्राई टॉपिक है, और अगर ये एग्जाम में आ गया ना तब आपको ना थोड़ा सा टेंशन हो जाएगा। क्यों सर आप हमें समझाओगे तब भी हमें टेंशन रहेगा क्या, तब भी हमें स्ट्रेस रहेगा क्या ये टॉपिक का? बिल्कुल रहेगा, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है जिसको आप सिर्फ रीड भी करोगे आप समझ जाओगे, लेकिन समझने से नहीं चलेगा, ये आपको एग्जाम में सेम टू सेम लिख के आना है।
अब काइंड ऑफ ये लर्न्ड वाला एग्जाम्पल है। जब आप बोलते हैं ना लोग आपको रट्टा करना है, आपको रट्टा करना पड़ेगा, ये वाला सीन जो है, ये वाला कंसेप्ट जो है, ठीक है, इसके पीछे कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है। जहां पे एक्सप्लेनेशन होगा ऑब्वियसली अपन देंगे, लेकिन एक आंसर यहाँ पे कुछ ऐसा है ना जो एग्जामिनर का फेवरेट भी है, अब उसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, ठीक है। बाकी स्टार्ट करते हैं हम। देखा यार दोस्तों लेक्चर नंबर वन में आपने क्या सीखा, पूरा Economics Planning क्या होता है वो सब सीखा हमने, फाइव ईयर प्लान क्या होता है वो सब सीखा, प्लानिंग कमीशन जो थी अब उसको रिप्लेस करके नीति आयोग बना दिया गया है। याद करो वो वाले लेक्चर को, याद करो अच्छे से, रिवाइज किया कि नहीं बच्चों? बच्चा कह रहे हाँ सर किया ही तो था, थोड़ा बहुत मतलब ऐसे देख लिया था पर याद नहीं आ रहा है, चलो एक बार वापस देख लेता हूँ, एक बार वापस देख लो। अब वो जो नीति आयोग था ना, आज अपन उसके बारे में सीखने वाले, ठीक है। अब देखो यार नीति आयोग के बारे में इसका क्या ही एक्सप्लेनेशन होगा, इसके कंसेप्ट में मैं क्या ही बता दूंगा आपको, लेकिन ये अगर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो अब आपको रोने आ जाएंगे, क्योंकि इसमें जो पॉइंट्स है ये आपको याद करके ही लिखने पड़ेंगे। एक बार मेरे साथ रीड कर लो, क्या पता काम हो जाए, ठीक है। देखो यार ये जो नीति आयोग है सर, पहले इसका फुल फॉर्म बताओ आप, national institution for transforming India. मतलब दोस्तों आपको पता है 2014 में, मुझे आप यार लेक्चर नंबर वन हमको लग रहा है आपका डब्बा गुल हो गया एकदम। मुझे एक बात बताओ, फाइव ईयर का प्लान था 2012 और 2017 में, प्लानिंग कमीशन ने 2012 में ये प्लान लाया था, ज्यादा है कि नहीं? फिर 2014 में 2014 में ये प्लान को कुछ समय के लिए रोका गया। क्यों रोका गया? क्योंकि अब नीति आयोग जो है प्लानिंग कमीशन को हटा के नीति आयोग को ला दिया गया था। अब दोस्तों आप बोलोगे सर ये मतलब मतलब शॉर्ट इन शॉर्ट सर नीति आयोग नहीं नहीं करके भी 2015 तक आया, बिल्कुल। तो मतलब सर 2012 ठीक है प्लान अच्छे से चला होगा, 13 में भी ये प्लान चला होगा, 14 में ये प्लान ऊपर नीचे हो गया होगा, और 15 में तो सर ये प्लान कैसे चलेगा, क्योंकि अब तो प्लानिंग कमीशन ही हट गई, फिर तो मतलब सर नीति आयोग आ गया होगा ना। नहीं दोस्तों, नीति आयोग जो है इनको थोड़े दिन के लिए स्टे पे रखा था। जैसे ये प्लान खत्म होगा 2012 से 2017 तक इनका जो प्लान किया हुआ था, एक बार वो 2017 निकल गया, 2017 के बाद से नीति आयोग को फुल पावर दिया जाएगा कि भाई जा अब तुझे जो करना है कर, अब प्लानिंग कमीशन तेरे काम में नहीं आएगी। लेकिन प्लानिंग कमीशन का एक प्लान ऑलरेडी एस्टेब्लिश था ना, ऑलरेडी एस्टेब्लिश था ना भाई उनका 2012 से 2017 तक था ना, 2017 तक तू डिस्टर्ब मत कर, नो डाउट तू 2015 में आई है, नो डाउट 2015 में आई है, लेकिन एक प्लान ऑलरेडी हमने सोच के रखा है 2017 तक, तेरे को पहले वो अचीव करने दे, उसके बाद नीति आयोग तुझे जो करना है कर, ठीक है। चलिए इंट्रोड्यूस 2015 में, अब ये देखिए सैंक्शन हुआ था ये दोस्तों, मतलब इसको बोल दिया था भाई जा 2015 में तू जी ले अपनी जिंदगी, लेकिन फिर बोला वापस रुक जा मेरे भाई, 2017 तक तो ये प्लान ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड है ना। केम इन 2017, 2017 तक आपको ब्रेक है, आप 2017 हो जाए उसके बाद आप काम पे लग जाना, नीति आयोग का ये काम था। लेकिन अब देखिए इनका एम क्या था, expanding role of state. State sir देखिए दोस्तों अपने देश में कैसा होता था ना, जब भी कोई डिसीजन लेने की बारी आती थी तो सेंट्रल गवर्नमेंट ही आती थी। सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, ऐसे वाले लोग हो गए, ठीक है, फाइनेंस मिनिस्टर, ठीक है। अब लेकिन दोस्तों ये क्या है, स्टेट सर, स्टेट यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट की बात कर रही है। जैसे कि दोस्तों महाराष्ट्र की गवर्नमेंट, गुजरात की गवर्नमेंट, आप सभी तो अपने देश का एक पार्ट हो ना, आप क्यों बैठे हो? जब सेंट्रल गवर्नमेंट अपने पूरे देश का एक गवर्नमेंट, आपको पता है उसको सेंट्रल गवर्नमेंट कहते हैं। जब सेंट्रल गवर्नमेंट हमारे प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट वगैरह इतने बड़े बड़े लोग पूरे देश का भलाई में लगे हुए हैं, आप महाराष्ट्र के सीएम हो ना यार, आप महाराष्ट्र के सीएम हो है ना, आप महाराष्ट्र की गवर्नमेंट जो है, आप वहां पे क्यों बैठे? आप भी आओ, आप भी आओ, आप भी इन्वॉल्वमेंट में पार्ट करो, हम सब मिलके इस देश को आगे ले जाएंगे। नीति आयोग का पहला कंसेप्ट ये था, making it more positive in collaboration with central and state government. जैसे कि दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट और हर एक स्टेट से एक एक गवर्नमेंट आएगी, एक एक उनका सीएम आएगा रिप्रेजेंट करने को। तो ये क्या है, महाराष्ट्र का गवर्नमेंट से एक व्यक्ति आ रहा है, है ना। फिर ऐसे देखो आप कितने सारे साउथ साइड से उनके सारे स्टेट्स वगैरह से, ठीक है, बाकी अपना गुजरात से कोई आ रहा है, यूनियन टेरिटरी दिल्ली से कोई आ रहा है, ऐसे सारे सारे लोग अगर मिलके हम सब साथ में डिसीजन ले तब मजा आएगा कि नहीं, है ना। तब हम थोड़े वाइडर आइडिया से सोच पाएंगे कि इंडिया के डेवलपमेंट को कैसे किया जाए। तब नीति आयोग इसका एक, एक और एम है। उसके बाद देखिए एक्सेलरेट करना था इनको इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, ठीक है, अपने मन से लिखना है, आपको लिखना है। ये जो पॉइंट्स है ना यहाँ पे, ये है दोस्तों नीति आयोग का इंट्रोडक्शन जो हर किसी के पेपर में आना चाहिए जब नीति आयोग क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए। तो इतना जो है आपको लिख के आना है, इसको थोड़ा सा आप एलोबरेट कर लेना, कोई बात नहीं, लेकिन ये जो पॉइंट्स है ना आप किसी भी हालत में मिस नहीं कर सकते, याद करके लो, अभी के अभी पॉज करो। देखो यार आज क्या है ना, आज कंसेप्चुअल बेस्ड वाला लेसन जो लेक्चर है ये है ही नहीं, ठीक है। अब नीति आयोग आएगा, मैं इसमें आपको क्या ही कंसेप्ट बता दूं, अरे जो यहाँ पे लिखा है मैं उसको आपको समझा सकता हूँ कि ऐसा क्यों था या क्या था, लेकिन अब इसको याद तो आपको करना पड़ेगा ना। और ये जो टेंथ लेसन है ना, ये ज्यादातर याद करने वाला थोड़ा सा ज्यादा सा इसका पार्ट है, ठीक है, कर लोगे पक्का। अब following are the pillars of NITI Aayog. अब देखो यार दोस्तों, नीति आयोग ये जो कमेटी, इसके कुछ पिलर्स, ये कुछ लोगों से ना हेल्प लेती है, या इनका कुछ पिलर है जो ये नीति आयोग को इतना ऊपर ले जा रहा है। अब ये जो पिलर्स है इसका कोई कंसेप्ट नहीं है, इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, ये एग्जाम में सीधा आ जाएगा कि what are the pillars of NITI Aayog, ये आपको एग्जाम में लिख के आना पड़ेगा, ये पूरे सात के सात पॉइंट, ठीक है, इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, इसको आपको याद ही करना पड़ेगा। साथ में से जो आसान आपको फाइव लगते हैं, एटलीस्ट फाइव तो आपको लिख के आना है। तो अगर ये चार मार्क का क्वेश्चन होगा तब आपको तीन मिलेगा, और अगर ये question as it is exam में आता है और आपने इंट्रोडक्शन के साथ साथ ये भी लिखा तब तो भाई पूरे चार ही हैं, ठीक है, कोशिश करो यहाँ पे याद कर लो। Vision document of India, India का विजन क्या है, हमने आज सोचा है कि आज इंडिया को डेवलपिंग नेशन बनाना है, कितने सालों में बनाना है, तीन साल में, ठीक है, तो ये अपना विजन है। हमने सोचा है कि आज से तीन साल बाद इंडिया भाई एकदम आग लगा देगा।
Appraisal document of twelfth five year plan, appraisal document देखिए, यानी कि दोस्तों ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान जो था ना वो लास्ट प्लान था, है ना, क्योंकि देखो 2017 तक तो कमीशन थी, उसके बाद तो भाई नीति आयोग आ गया, है ना, तो ये सेकंड पॉइंट बताना चाह रहा है, ठीक है। डबलिंग ऑफ फार्मर्स इनकम, इनका जो मेन पिलर था ना, इन्हें सोच के रखा था हम फार्मर्स को मदद करेंगे सो that farmers जो है ना हमारे साथ हो जाए, यार उनका दिल जीत लिया तो मतलब सब कुछ हो सकता है, लेकिन फार्मर्स अगर आपसे नाराज है तो फिर थोड़ा मुश्किल हो जाता है डेवलपमेंट करना। तो नीति आयोग ने ये चीज समझी कि यार फार्मर्स को खुश करना है पहले तो, है ना, तो फार्मर्स का उनको सपोर्ट मिल जाएगा। देखो यार, देखो ये पॉइंट जो है भले ही आपको याद करने, लेकिन है आसान। Vision document, appraisal document, farmer support, कैसे सपोर्ट मिलेगा, उनकी इनकम को डबल कर दो। फिर क्या, outcome budget and output, output outcome framework, क्या लिखा भाई मेरे को एक बार दिखा नहीं हुआ, एक बार का मैं ब्लर हो गया था। आउटपुट आउटकम फ्रेमवर्क, ठीक है। अब ये जो है आउटकम बजट, आपका बजट आपने क्या डिसाइड किया था वो उनने कम रखा था, और कम बजट में अच्छा खासा डेवलपमेंट कर ले, इसको कहते हैं ना अच्छा प्लान, तो ये था फोर्थ पॉइंट, ठीक है। अब देखो यार ये इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट 2017, जैसे आपको पता होगा दोस्तों ग्लोबल मीटिंग होती है जहाँ पे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर आते हैं, या फिर अब दुबई साइड से अब अबू धाबी जो है वहाँ से कोई आ जाता है, सऊदी अरेबिया से कोई है ना, मतलब वहाँ से कोई आ रहा है, इजिप्ट से कोई आ रहा है, अमेरिका से कोई आ रहा है, बाकी इंग्लैंड वगैरह से कोई कोई एक एक रिप्रेजेंटेटिव आता है, और पूरी रिप्रेजेंटेटिव एक मीटिंग करते हैं, उस मीटिंग को कहते हैं समिट 2017। एक हुई थी 2017 में। तो 2017 में हमारे जो मोदी जी है ना, उनने बोला था, सुनो भाइयों बहनों, मतलब बाहर के देश वाले भाइयों बहनों, हमारे देश में अब नीति आयोग आ रहा है, प्लानिंग कमीशन जो थी अब वो इस चीज़ में पार्ट नहीं करने वाली, अब नीति आयोग जो है वो हमारे देश को संभालेगी, ठीक है। अब इसका जो है आपको याद करना पड़ेगा, टू ट्वेंटी सेवनटीन आपको ये ईयर भूलना नहीं है। ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप ये उस कमेटी मीटिंग का नाम था जो आपको याद करना ही पड़ेगा, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं इसका, ठीक है। ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया, अरे सिक्स पॉइंट तो लिख के आ जाओगे भाई, मतलब देखो ये एक से छह तो आप पक्का लिख के ही आओगे, मुझे पक्का भरोसा है। देखो यार ये सिक्स पॉइंट क्या है, ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया, इंडिया एक डेवलपिंग नेशन से डेवलप्ड नेशन बनाना, ये हमारा मेन टास्क था। Launching of a programme to transform identified क्या लिखा है भाई मैंने, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स, है ना, मतलब देखो यार ऐसे काफी डिस्ट्रिक्ट्स है जो अभी इतने डेवलप नहीं है, लेकिन हमें उनको आगे लाना है। तो ये इनको कहना था यही, अब इनने इतना घुमाया है, अब आपको यही सेंटेंस में भी लिख के आना है, इसको आप चेंज नहीं कर सकते। तो ये जो सात पॉइंट्स है ना, इसलिए थोड़ा बच्चे डरते हैं, और जब एग्जामिनर जो अपना स्कूल कॉलेज वाला होता है ना, उसको पता है ये बच्चा छोड़ के आने वाला है, चलो भाई इनकी हालत खराब किया जाए, तो वो ये क्वेश्चन पक्का देता है। वो ऐसा बोलता है चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ, वो मीम नहीं दिखाएगा, हाँ बस वो यही करता है, फिर ये क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है, ठीक है। चलो अब रोने की, अभी से रोने लग गए, रुको रुको और रोना बाकी है, क्योंकि ये जो पॉइंट है ना ये भी आपको याद करना है। अरे ये पूरा याद वाला लेक्चर है आज का, मैं इसको बता दूंगा आपको, एक मेमोरी टेक्निक दे सकता हूँ, लेकिन याद तो खैर आपको ही करना पड़ेगा। क्या है ये भाई, स्ट्रक्चर ऑफ नीति आयोग, मतलब हम इतने देर से कह रहे हैं नीति आयोग नीति आयोग एक मस्त सी कमेटी है, लेकिन सर इस कमेटी में कितने लोग हैं, कौन कौन है, ये आपको जानने की इच्छा होगी, तो ये यहाँ पे।
गवर्निंग काउंसिल, गवर्निंग काउंसिल में दोस्तों ये कहना चाहता है कि जो अपने इतने बड़े स्टेट्स है, अपने यहाँ पे इतने सारे स्टेट्स है, 28 स्टेट है ना, 28 स्टेट के एक एक चीफ मिनिस्टर जो है इस मीटिंग में आता है। जो यूनियन टेरिटरीज है वहां पे भी उनका एक गवर्नर आता है, और ये सारे मिलके ना, सारे मिलके एक एक रिप्रेजेंटेटिव आते हैं और नीति आयोग का एक पार्ट बनता है, ठीक है। First point clear. Second, regional councils, मतलब देखिए दोस्तों मोर देन वन स्टेट और अ रीजन, ठीक है। मतलब कभी बार ऐसा नहीं कि 28 स्टेट है तो 28 जगह से कोई आएगा, कभी कभी बार क्या होता है ना कि दो स्टेट को कोई एक पर्सन ही रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। जैसे महाराष्ट्र एंड गोवा, आपको पता है क्या गोवा में हाई कोर्ट नहीं है, तो सर गोवा का हाई कोर्ट फिर मतलब गोवा में अगर कोई केस किसी को करना होगा तो कहाँ जाएगा? अरे मैं आज गोवा में केस करने जा रहा हूँ, हाई कोर्ट में जाता हूँ, अरे हाई कोर्ट तो है नहीं भाई, किधर जाऊँ? वो आता है महाराष्ट्र के पास। तो महाराष्ट्र महाराष्ट्र के पास किस किस का जुरिस्डिक्शन है? महाराष्ट्र का तो है ही, साथ में गोवा का भी, ठीक है। सीधी बात है, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है इस चीज का। बाकी मोर देन वन स्टेट और रीजन, ये आपको लिख के आना भाई। स्पेशल इनवाइटीज, मतलब कि दोस्तों आपको मैं स्पेशल नोटिस पे इनवाइट करूंगा कि आओ नीति आयोग का मीटिंग करते भाई, और यहाँ पे ना स्पेशल इनवाइटीज है, यहाँ पे सब एकदम टैलेंटेड इंसान बाहर बाहर से आप स्पीकर बुलाते हो और, और बोलते हो थोड़े अपने पॉइंट्स यहाँ पे रखो, पूरे मीटिंग वाले सुने और फिर हम उस पर थोड़ा सा बातचीत करें भाई, सो that India का डेवलपमेंट हो। चलिए भाई तीसरे पॉइंट तक आपको सब अच्छे से कर लोगे एग्जाम में। अब चौथा पॉइंट जो है ना भाई, यहां से गेम बदलता है, यहां से आपको ना याद करना पड़ेगा। देखिए स्टार्टिंग के थ्री पॉइंट्स तो बहुत ईजी थे, अगर एग्जाम में ये आंसर आता है ना, आपको पहले तो नाचना है, क्योंकि काफी बच्चे जो है पैनिक हो जाएंगे, वो लिख ही नहीं पाएंगे, क्योंकि वो लोग क्या करते हैं स्किप करके जाते हैं, लेकिन अपन तो पढ़ाई कर रहे हैं ना भाई इस चीज की। थर्ड पॉइंट तक आप लिख के आओगे, चार में से नहीं नहीं करके भी एक एक तो यार मैंने बहुत कम बोल दिया, क्योंकि आप देखो नीति आयोग आएगा ना स्ट्रक्चर, तो पहले आप नीति आयोग लिख के आओगे, फिर ये थ्री पॉइंट्स लिखोगे, भाई दो या दो से आधा पक्का मिलेगा। जब ऐसे हार्ड क्वेश्चन आते हैं ना, टीचर्स जो है इजी चेक करते हैं, तो ये अपना अच्छी बात है कि ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में है तो आपका कंपटीशन भी कम हो जाएगा और आपको सभी से मार्क्स भी ज्यादा मिलेंगे। और अगर आपने ये वाला तो लिख दिया ना भाई, तो चार के चार पूरे, चार तो पूरे है ही, और बाकी जब टीचर नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करेगी ना, फुल इंप्रेशन बन जाएगा आपका कि इस बच्चे ने सबसे हार्ड क्वेश्चन सही लिखा है, भाई मार्क्स पूरे देने पड़ेंगे तेरे को। फिर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में ना एक मार्क्स सबसे एक्स्ट्रा मिलना ही है, ठीक है। तो ये यहाँ पे ऐसे क्वेश्चंस में ना अपना इंप्रेशन क्रिएट करने की कोशिश करो। चलो भाई ऑर्गेनाइजेशनल फ्रेमवर्क, मतलब अब ये नीति आयोग में लोग कितने अपॉइंट करना है वो सब लिखा है यहाँ पे। चेयरपर्सन कौन होगा, चेयरपर्सन कौन होगा, मतलब नीति आयोग का सबसे मेन व्यक्ति कौन होगा भाई, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, ठीक है, हमारे मोदी जी अंकल बहुत बढ़िया आदमी है, तो वो जो है नीति आयोग के क्या है भाई, चेयरपर्सन है। उनने बोल दिया वैसा ही होगा, उनने मना कर दिया मतलब मना कर दिया, ऑब्वियस सा बात है भाई। मोदी जी तो वैसे ही क्या क्या करते हैं, उनने फ्रेंडली रिलेशंस आज अपने देश के इतने अच्छे क्यों है, single reason whole and solely अपनी गवर्नमेंट आज की जो है, सीधी बात, सिर्फ मोदी जी नहीं पूरी टीम ना यार, वो पूरे सब साथ में मिलकर काम कर रहे हैं। ऑब्वियसली हम मोदी जी को देखते हैं, उनने ही सब कुछ किया है, वही सबको गाइड करते हैं ऑब्वियसली उनके साथ, लेकिन बाकी सबका भी तो मेहनत है ना यार, है ना। तो पूरी टीम को, पूरी टीम को क्रेडिट जाता है। हाँ, मेन क्रेडिट उनको ऑब्वियसली, सीधी सी बात है यार, पीएम है अपने देश के। वाइस चेयरपर्सन कौन होगा? वो भाई अपने मोदी अंकल जो है ना, प्राइम मिनिस्टर अपने, वही अपॉइंट करेंगे, उनके हाथ में भाई सब कुछ, ठीक है। फुल टाइम मेंबर्स कितने होंगे? पांच। फुल टाइम सर जो पूरे टाइम नीति आयोग में ऑफिस में बैठे रहेंगे भाई, वो ऑफिस के अलावा उनको और कुछ काम नहीं करना, उसको फुल टाइम बोलते हैं। आप एक ही जगह फुल टाइम कर रहे हो, ठीक है। पार्ट टाइम में भी वो दो किसी को सिलेक्ट कर लेंगे, मोदी जी के हाथ में सब, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर ना, मोदी जी, अगर आप ऐसे याद कर लो मोदी अंकल को अपने प्राइम मिनिस्टर, कोई भूल के नहीं आएगा, ठीक है। चलो, ex officio members, chairperson, vice chairperson, उसके नीचे और भी तो मेंबर्स चाहिए ना, ठीक है, उसको एक्स ऑफिशियो मेंबर्स बोलते हैं। अभी क्या पता इतना समझ के रखो। मैक्सिमम चार मेंबर्स ऑफ यूनियन काउंसिल, जो यूनियन काउंसिल होगी उसमें से आपको कोई भी चार मेंबर्स उठाने हैं। सर कौन अपॉइंट करता है? प्राइम मिनिस्टर को लगा तो ऑब्वियसली वो आके करेंगे, नहीं तो प्राइम मिनिस्टर किसी को ये वर्क दे देते यार सुन मैं ऑलरेडी बहुत सारे काम है, लेकिन तू मेरे बिहाफ में किसी और को जाके अपॉइंट कर। लेकिन जब तू उनको अपॉइंट करेगा ना भाई, पहले मेरे से बात कराना, प्राइम मिनिस्टर से बात कराना, ऑब्वियस सा बात है। चलो, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ये नीति आयोग का सीईओ भी होता है, पता है आपको? और ये कौन होता है सर? आइए देखते हैं। अपॉइंटेड बाय पीएम, अरे मोदी जी आप यहाँ पे भी आ गए। कौन अपॉइंट करेगा? मोदी जी, पीएम अपॉइंट करेगा, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, ठीक है। देखो ऑर्गेनाइजेशनल फ्रेमवर्क भी मुझे ऐसा लगता है कि बहुत आसान है, है ना, लेकिन बच्चा इसको मिस करके जाता है, तो आपको नहीं करना। अपने को एकदम आउटकास्ट टैलेंट दिखना चाहिए अपने जेआर के बच्चों से, ठीक है। तो ये एग्जाम में अगर आ जाए तो पहले तो नाचना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इसको स्किप करके जाएंगे, आप नहीं करोगे। और लेकिन मुझे एक बात बताओ, ये चार पॉइंट्स क्या आपको हार्ड लगे क्या? बच्चा कह रहा है नहीं सर, मतलब थोड़ा सा एफर्ट्स लूंगा, अब मे भी मुझे एक हाथ पॉइंट में भूल जाऊँ, लेकिन सर आसान लगा यार, मतलब चेयरपर्सन, फिर वाइस चेयरपर्सन हो गया, एक्स ऑफिशियल मेंबर्स हो गया, सीईओ हो गया, और हर जगह तो पीएम मोदी जी है, है ना, पीएम पीएम हमें याद रखना है। और ये पांच और दो फुल टाइम हुआ तो पांच, पार्ट टाइम हुआ तो दो, सर कर लेंगे, आप टेंशन क्यों लेते हो, वेरी गुड। चलो आज का ये सबसे आसान सा टॉपिक होगा और जिसमें आप अपने मन से जो आपके दिल में आए लिख के आना, लेकिन ये जो हेड पॉइंट्स है इसमें आप चेंजेस नहीं कर सकते, ठीक है। अगर ये चार मार्क का क्वेश्चन आता है, आपने सारे हेड पॉइंट्स लिखे, साथ के साथ हेड पॉइंट्स लिखे, अंदर आपने कुछ भी लिखा, कुछ भी मतलब रेलेवेंट लिखना है भाई, मतलब गाना लिख के आ रहे हैं अगर तुम ही हो, नहीं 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 भाई, रेलेवेंट पॉइंट लिख के आने का, ठीक है, ऐसा नहीं तो फिर तो जीरो ही मिलेगा ना यार। साथ के साथ हेड पॉइंट्स, उसके अंदर का एक्सप्लेनेशन, जितना भी आपको नीति आयोग से सीखने को मिला, नहीं नहीं करके भी तीन तो मिल जाएगा, मिनिमम तीन। देखो चार में से तीन लाना थियरी पेपर्स में एक अच्छा टैलेंट है भाई, हर किसी को नहीं मिलता है, ठीक है, ठीक है। आओ भाई देखते हैं भाई फंक्शंस ऑफ नीति आयोग का क्या सीन है। चलो भाई खत्म करते हैं। और ये लास्ट टॉपिक है अपने पूरे इकोनॉमिक्स के जर्नी का, ये जो लास्ट टॉपिक होगा फंक्शंस ऑफ नीति आयोग, क्या पता यही एग्जाम में आ जाए, लास्ट टॉपिक है, लास्ट टॉपिक करके आपको इसको याद करके जाना है, ठीक है। बच्चा कह रहे सर ऐसे कर करके आपने हमसे सारे टॉपिक्स को याद करवा लिए, क्या ही आदमी हो यार आप, लेकिन कोई बात नहीं, चलो अभी करो। शेयर्ड नेशनल एजेंडा, दोस्तों देखो यार नीति आयोग किसका है? इंडिया का है, ठीक है। वो इंडिया में क्यों आया है? इंडिया के सारे लोगों का भलाई करने के लिए आया ना सर। सबका एक ही मोटिव है। क्या मोटिव है? डेवलप्ड इंडिया बनाना है, एक डेवलपिंग इंडिया नहीं, डेवलप्ड इंडिया। हम सब मिलके काम करेंगे हमारे देश की भलाई के लिए, है ना। एक देश जो हमारा, अगर हमारा जो ओवरऑल जीडीपी है अगर वो थ्री परसेंट है तो हम उसको टेन तक ले जाएंगे। हम एक अकेला इंसान ले जा सकता है क्या? ऑब्वियसली नहीं, हम सारे मिलके ले जाएंगे। तो ये क्या है? शेयर्ड नेशनल एजेंडा। हर किसी की यही सोच है। क्या सोच है भाई? कि इंडिया को आगे ले जाना है। और अगर आपकी ये सोच नहीं है तो आप इंडिया से जा सकते हो, है ना। ऑब्वियस सा बात है, हमारे देश में रह के हमारे देश की बुराई कर रहे हो, भगाओ यार, जल्दी भागो यहां से। चलो, state best friend at centre. इसका मतलब देखो यार दोस्तों, अपने देश में क्या होता था, हर काम ना पहले सेंट्रल गवर्नमेंट ही करती थी, वो किसी से नहीं पूछती थी। मतलब महाराष्ट्र का भी अगर डिसीजन लेना है ना तो महाराष्ट्र के गवर्नमेंट से पूछती नहीं थी, अरे तू तू छोड़ यार मैं करती हूँ, नहीं। अब क्या हो गया, नीति आयोग में क्या है ना, महाराष्ट्र गवर्नमेंट आपको अपना कुछ पक्ष रखनी रखो यार रखो, हम आपकी बात सुनेंगे, अच्छे से सुनेंगे। अभी ऐसा हो गया है, ठीक है। गुजरात गवर्नमेंट आपको कुछ कहना है, आओ आओ अब भी आओ, बंगाल साइड से अरे आओ यार, अभी अपना पॉइंट रखो, कोलकाता, जितने भी साइड्स हो गए, जितने भी स्टेट्स हो गए अपने यहाँ पे, ठीक है, सबकी बात सुनेंगे। डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग, इसमें देखिए दोस्तों पहले कैसा होता था, प्लानिंग कमीशन में ना अगर कोई डिसीजन लेना है और वो पता है आपको डिसीजन मेकर समझो महाराष्ट्र का आदमी है, समझो महाराष्ट्र का आदमी है, by chance for example, example है, तो वो महाराष्ट्र का आदमी है, तो पहले वो डेवलपमेंट अगर करेगा तो कहाँ करेगा? महाराष्ट्र में करेगा। अरे क्योंकि वो महाराष्ट्र में रहता है ना भाई, मतलब वो अपना सोचेगा ना पहले महाराष्ट्र के लोगों का दिल जीत लेता हूँ सो that वो लोग मुझे वोट करें नेक्स्ट टाइम, अगर उसकी कोई पॉलिटिकल पार्टी हो तो। मतलब समझ रहे हो, करप्शन कुछ इस तरह से होता है, लोग अपना ही फायदा चाहते हैं। लेकिन अब क्या हो गया, डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग है भाई, महाराष्ट्र, गुजरात, जितने भी स्टेट्स है ये सब है तो इंडिया ही ना, तो अपन अब पहले इंडिया का सोचेंगे, उसके बाद पर्टिकुलर स्टेट्स का सोचेंगे, ठीक है, वैसा हो गया। नॉलेज एंड इनोवेशन हब, देखिए यार दोस्तों नॉलेज की कमी इनके पास बिल्कुल नहीं है, ठीक है। और इनोवेशन, जो जो मतलब स्टार्टअप वगैरह करना चाहता है, ये हर किसी को यहाँ पे आके अपने व्यक्ति, मतलब उनको बोलते तुम तुमने स्टार्टअप किया, एक सक्सेसफुल स्टार्टअप बनाया, क्या बात है, अब बताओ यंग जनरेशन को तुम्हें इंस्पायर करना है कि तुमने कैसे एक स्टार्टअप को बनाया। तो ऐसे काफी प्रोग्राम्स होते हैं, ये पता है कौन कराता है? नीति आयोग करवाता है कि आप यंग जनरेशन को मोटिवेट करो यार, तुम घर पे बैठ के सिर्फ मोबाइल मत चलाओ, है ना, सिर्फ इंस्टा पे ऐसे वो रील ऐसा घुमा घुमा के कुछ नहीं होगा, बनाओ, या तो बनाओ या कुछ और काम करो। दूसरों को देख के क्या मिलेगा भाई, मतलब तुम भी कुछ करो, जो भी अपना टैलेंट है उसको, उसको बाहर निकालो। चलो भाई, मतलब दूसरों को देख के क्या मिलेगा, ऐसा नहीं कि हमको देखना बंद कर दिया भाई, हमें भी देखो, हम भी आपको सिखा रहे हैं, तब जाके आप कुछ और सीखो। पता चला भाई कल से गायब, नहीं नहीं भाई <laughs> ठीक है भाई। देखो यहाँ पे दोस्तों मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन, मॉनिटरिंग यानी कि अब दोस्तों देखो पीएम मोदी जो है अपने प्राइम मिनिस्टर जी, वो नीति आयोग के पहली बात तो चेयरपर्सन है, ठीक है। अब चेयरपर्सन का काम क्या होता है, उनको देखना है ना सब कुछ कि नीति आयोग के जो लोग हैं यार, जो मेंबर्स हैं उनके सही से काम कर रहे हैं कि नहीं, ये इनकी ड्यूटी बनती है कि नहीं चेक करना, बिल्कुल। क्या पीएम मोदी जी करते हैं? बिल्कुल करते हैं, इसलिए तो अभी वो पोजीशन पे है, ठीक है। तो नीति आयोग जो है उनके जो पीएम मोदी जी जो है, प्राइम मिनिस्टर जो है, वो सब कुछ चेक करते हैं कि हाँ भाई सब कुछ अच्छे से हो रहा है ना, हाँ यहाँ का डेवलपमेंट हो रहा है, बिल्कुल चलो अच्छी बात है, यहाँ पे हॉस्पिटल लगा कि नहीं, अरे कब लगेगा भाई, क्यों नहीं लग रहा, तो हॉस्पिटल क्यों नहीं बना वहाँ पे। तो पीएम मोदी जो है हमारे प्राइम मिनिस्टर जी वहां पे पर्टिकुलर एक्शन ले सकते हैं।
चलिए कोऑपरेटिव, सबको साथ में मिलके कोऑपरेट करना है, यहाँ पे आप लिख सकते हो, ठीक है, ये कोऑपरेटिव है, यहाँ पे लोगों का भलाई हो रहा है ना यार। नीति आयोग का मेन इंटेंशन क्या है, लोगों का भलाई करना, तो इसमें लोगों को भी नीति आयोग को सपोर्ट करना है। कोऑपरेट करो यार, हम आपकी भलाई करेंगे, आप हमारी भलाई करो। जैसे दोस्तों हम आपको लेक्चर्स प्रोवाइड करते हैं, आप हमारे लेक्चर्स को शेयर करते हो, हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हो, सारे टीचर्स को भी फॉलो करते हो और हमें बहुत सारा प्यार करते हो। तो ये क्या, ये कोऑपरेटिव नेचर का अपना रिलेशन है भाइयों। चलो, और अदर फंक्शंस और भी क्या क्या करता है, ये कंसल्टेंसी देता है, मतलब जैसे देखो आपको पता है कंसल्टेंसी, इसमें पता है कंसल्टेंसी लोग खैर इसको समझ नहीं पाते। जैसे आप वो प्यारा बच्चा कैमरा के पीछे ऐसा देख रहा है मुझे एकदम ऐसा है ना, प्यार से देख रहा है, अगर आपको जानना है सर आफ्टर ट्वेल्थ में क्या करूं, मैं आपको कॉन्टेक्ट कर सकता हूँ क्या, मैं बोला बिल्कुल कर सकते हो। तब मैं फिर आपको कुछ बताता हूँ, मैं आपको क्या कर रहा हूँ, कंसल्ट कर रहा हूँ, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन, अगर किसी दो बीच में झगड़ा हो जाता है और नीति आयोग आता है, अरे क्या हो गया भाई, क्यों उससे झगड़ा कर रहा है, तू मेरे से बात कर, मैं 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 सॉल्व करता हूँ, तुम लोग झगड़ा मत करो। देश का है ना तू भी, इंडिया का है ना तू भी, किसका है, इंडिया का है ना, तू कहीं को अपन भाई भाई है यार, अपन सब है ना, तू भी इंडिया का आदमी है, तू भी इंडिया का आदमी है, आपस में झगड़ा करेंगे फिर तो बाहर वाले ही अपने पे हंसेंगे ना, तो नहीं नहीं ऐसा मत करो, आपस में आपस में रहो यार, आपस में रहो। तो ये सब जो है कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन, उसको कॉन्फ्लिक्ट्स बोलते हैं। देखो यार दोस्तों, अपने शब्द में अपन उसको बोलते हैं अरे इसका और उसका झगड़ा हो गया, नहीं नहीं नहीं, अगर आप कोई प्रोफेशनल आदमी हो भी आप, अरे वो पर्सन और वो पर्सन के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स हो गए हैं, ठीक है, समझ रहे हो तुम अभी कैसे बातों को घुमाया अपन ने, तुम्हारे दोस्त भी ऐसे देखेंगे अरे बड़े बड़े बातें कर रहा है भाई तू तो, है ना। कॉन्फ्लिक्ट वर्ड लगाने से कितना फर्क पड़ गया। टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन, ठीक है, टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करना। अब देखिए दोस्तों ये जो सेवन पॉइंट्स है ना, इसके हेड पॉइंट्स ही एक मेन टास्क है, बाकी इसके अंदर का मटेरियल आप अपने मन से लिख सकते हो। तो दोस्तों इसी के साथ आपकी और मेरी प्यारी सी जर्नी और सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स यहाँ पे ही जाके एंड होती है, ठीक है। हाँ मज़ा आया यार, मतलब एक पता है क्या, एक स्ट्रेस रहता था कि एक से दस लेसन है कब कंप्लीट होंगे, और कंप्लीट हो भी गए, चलो रेस्पॉन्स कैसा आएगा, रेस्पॉन्स तो चलो बच्चों को समझ में आ रहा है कि नहीं, बच्चों को समझ में आ रहा है तो छोड़ो, कोई हमें देखेगा कि भी नहीं, मतलब होता ही आपको भी पता है यार, काफ़ी मतलब ऐसा स्ट्रेस होता है ना कि एक बैकएंड पे क्या चल रहा है, कि हम कर पा रहे हैं कि नहीं, हम डिजर्व कर रहे हैं कि नहीं आपका इतना प्यार, या फिर हम आपको सिखा पा रहे हैं कि नहीं, ये सब चीज़ें बहुत मैटर करती है। उसके बाद पॉजिटिव रिस्पॉन्स आ रहा है कि नहीं, ये भी बहुत मैटर करता है। खैर अब तक तो मुझे इंस्टाग्राम पे काफ़ी पॉजिटिव रिस्पॉन्स ही आए हैं। लाइक अगर समझो हंड्रेड मैसेजेस अगर मुझे आते हैं, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ रेशियो का, तो हंड्रेड में से नाइन्टी फाइव मैसेजेस मेरे अप्रिसिएशन में होता है, बाकी पाँच परसेंट लोग थोड़े से नाराज़ हैं, तो उनको खुश करने की पूरी कोशिश होती है मेरी भी उस वक्त, और फिर उसमें भी हो जाते हैं यार, एक दो तो अपने हो जाते हैं, लेकिन बाकी तीन जो है उनको नहीं खुश कर पाता, तो उनके लिए सॉरी है मेरे भाई। मतलब पूरी कोशिश करेंगे अपने आप को इम्प्रूव करने की आपके साथ, आप अपना ऐसे ही प्यार अटेंशन सब कुछ देते रहिएगा, फ्रेंड्स फैमिली सभी के साथ शेयर कीजिएगा इस पूरे चैनल को भी।
इस वीडियो पे कमेंट सेक्शन में मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप लोग बहुत सारा प्यार बांटेंगे, बांटेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा, नहीं बांटेंगे तो कोई बात नहीं, बस मुझे याद कर लेना कि यार एक गौरव सर था, मतलब एक गौरव करके कोई तो था, कोई तो था, कोई बात नहीं, ऐसे ही बोल लो, उसने हमें इकोनॉमिक्स पढ़ाया था, लेसन नंबर टेन तक थे। बाकी अगर ऐसे बहुत सारे बच्चे जो हैं जो आज मेरे को एकदम स्टार्ट से देखते हैं अभी भी, और मैं उनके कमेंट्स पे रिप्लाई भी करता हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली वो मेरे हर वीडियो पे कमेंट करते हैं, प्रॉपर डाउट्स पूछते हैं, और वो मेरे से पढ़ाई करने के लिए एकदम मतलब भाई आप ही हो सर, आपसे ही पढ़ेंगे, है ना, ऐसे बच्चे। तो ऐसे बच्चे भी मुझे इस पूरी जर्नी में मिले हैं, तो काफ़ी अच्छा लगता है, ठीक है। तो ये इंस्टाग्राम है भाई, जो भी कंप्लेंट्स, जो भी रिव्यूज़, फीडबैक यहाँ पे कमेंट सेक्शन में भी बहुत अच्छा लगेगा, मैं सबके कमेंट्स पढ़ता हूँ, है ना। मैंने कमेंट्स में भी काफ़ी बच्चों के डाउट्स वगैरह सॉल्व किए हैं। बाकी बहुत अच्छा लगा कि मैं jrtutorials का पार्ट हूँ, मैं यहाँ पे इकोनॉमिक्स पढ़ाता हूँ, मैंने एसपी यहाँ पे पढ़ाया, मैंने ओसीएम यहाँ पे पढ़ाया, ठीक है, और ओसीएम तो फिनिश हो चुका है, एसपी भी मेरे ख्याल से जब तक ये लेक्चर शायद आप देखोगे तब तक फिनिश हो चुका है, और आज इको भी हो गया है। तो अब इलेवेंथ में आपकी ड्यूटी है भाइयों, अच्छे मार्क्स लाने, लाओगे कि नहीं? पक्का पक्का, मतलब एग्जाम में पेपर देखते ही आपको ऐसा भांगड़ा करना है, नाचना है फुल एकदम, ठीक है। और जो कथक नहीं करता आपको कथक करना है, लेकिन पेपर में अच्छे मार्क्स लाना है। हाँ, अगर कोई हिप हॉप डांसर है, है ना, कितने सारे प्रकार के डांस होते हैं यार, वो टाइप पता नहीं मुझे, कंटेम्प्रेरी वगैरह ऐसा मैंने सुना है, है ना, वो टटेक्स वगैरह हो गया, हो गया, मेरे एक फ्रेंड है वहाँ पे। तो जो भी आपको करना है, जिस भी आप चीज़ का फेवरेट है, कोई तो बच्चा कह रहा है सर वो गणपति में नहीं नाचते क्या एकदम ऐसा ऐसा, मैं तो ऐसा नाचूंगा, अरे जैसा नाचना है नाचना, लेकिन पेपर अच्छा जाना चाहिए, ठीक है। बाकी चलो यार, अपनी जो बकवास है आज, मतलब आखिरी बार इकोनॉमिक्स के लिए हम इसको एंड करेंगे for eleventh standard for the year, है ना। मजा आया कि नहीं मेरे से पढ़ के एक बार बताना, बहुत अच्छा लगा आप सभी को पढ़ा के, अपनी जर्नी जो है बहुत अच्छी रही, मुझे भी बहुत मजा आया आप सभी को पढ़ा के। बस अभी रो दूंगा मैं, <laughs> एंड करता हूँ मैं, चलो भाइयों।